तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे एक और न्यू लाइसेंस अप्लाई करने वाले हैं और ये हमारा यहाँ पे होने वाला है manufacturing से रिलेटेड। तो manufacturing में अभी जो हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे वो हमारा यहाँ पे होगा आटा चक्की के लिए। यहाँ पे एक आटा चक्की का यहाँ पे शॉप है, जहाँ पे factory है, वो एक शॉप नहीं है, वो एक factory टाइप का है जहाँ पे आटा पिसाता है और अपने खुद के ब्रांडिंग में हम उसको यहाँ पे सेल करते हैं। तो यह हमारा यहाँ पे manufacturing में आ जाता है और इसके लिए हमें यहाँ पे manufacturing का लाइसेंस अप्लाई करना होगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है और अगर आप यहाँ पे खुद से अप्लाई नहीं करना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पे हमारे थ्रू फूड लाइसेंस अप्लाई कराना चाहते हैं या जोमेटो और स्विगी में आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नीचे दिए गए नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। और अगर आपका नंबर नहीं लगता है तो आप यहाँ पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आपको जल्द ही रिप्लाई मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे जो अप्लाई करेंगे वो हमारा यहाँ पे न्यू लाइसेंस है, तो हम यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद हमारा यहाँ पे जनरल प्लेस पे यहाँ पे हमारा manufacturing यूनिट है, तो हमारा यहाँ पे जनरल ऑप्शन सेलेक्ट करना है हमें। और इसके बाद हम बिहार का लाइसेंस अप्लाई कर रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पे कहीं से भी है, ऑल ओवर इंडिया आप यहाँ पे कहीं से भी है, हमने हर एक स्टेट का लाइसेंस अप्लाई किया है और हर एक मतलब हर एक स्टेट का हमने जोमेटो और स्विगी का रजिस्ट्रेशन भी किया है। चाहे आप दिल्ली से हो, मुंबई से हो, राजस्थान, जयपुर, हैदराबाद, आप कहीं से भी हो, आपका हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो हम यहाँ पे manufacturing वाले ऑप्शन में आएंगे क्योंकि हमारा यहाँ पे manufacturing है। अगर आपका यहाँ पे रेस्टोरेंट होता या क्लाउड किचन होता तो हम यहाँ पे फूड सर्विस वाले में यहाँ पे जाते, लेकिन अभी तो हमारा यहाँ पे manufacturing वाला है। और manufacturing में आने के बाद आपको यहाँ पे जनरल वाले में आना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे आटा वगैरह का बिजनेस कर रहे हो या फिर बेसन का बिजनेस है या अचार वगैरह बनाने का बिजनेस है तो ये सब manufacturing में ही आता है। लेकिन इसमें आपको यहाँ पे जनरल manufacturing में आना है और सब कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होता है। तो हमने यहाँ पे जनरल वाला सेलेक्ट किया है, इसमें बहुत ज़्यादा मतलब manufacturing आ जाता है। और उसके बाद आपको यहाँ पे टर्नओवर देखना है। अगर आपका यहाँ पे ज़्यादा मतलब बड़ा factory नहीं है, अगर आपने छोटा सा ही स्टार्ट किया है तो आप यहाँ पे 12 लाख से कम का टर्नओवर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पर मंथ 1 लाख से ज़्यादा का अर्निंग नहीं कर पा रहे हैं तो आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना। लेकिन इसमें क्या होता है कि यह बहुत ही ज़्यादा रिजेक्ट होता है और बहुत ही कम लोगों का यहाँ पे बन पाता है। तो अगर आपका भी लाइसेंस रिजेक्ट हो जाता है, अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप यहाँ पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपका हो जाएगा। और नहीं तो अगर आप यहाँ पे स्टेट लाइसेंस अप्लाई करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन उसका यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये आपको केवल ऑनबोर्डिंग मतलब चालान ही देना होगा, जो फीस है यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे अभी अप्लाई कर लिया है। और फिर से आपको यहाँ पे क्या करना है कि रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म इस तरीके से ओपन होकर के यहाँ पे आ जाएगा। तो इसको आपको यहाँ पे सब कुछ एक एक चीज़ को आपको यहाँ पे एकदम अच्छे से आपको फिलअप करना होता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको कंपनी का या फिर आप अपना नाम यहाँ पे लिखेंगे। फिर अगर आप खुद से अकेले बिजनेस स्टार्ट किए हैं तो आपको यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे इसमें पूरा का पूरा बिजनेस का एड्रेस आपको देना है कि आप कौन से जगह पर बिजनेस कर रहे हैं उसका पूरा आपको यहाँ पे एड्रेस देना है, फिर state, district, sub division, village, pin code और ये सब आपको यहाँ पे अच्छे से टाइप कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में आपको अपना दूसरा एड्रेस देना है जिस एड्रेस पे आप रहते हैं, जैसे कि आपका आधार कार्ड पे जो एड्रेस हो गया उस एड्रेस को आपको यहाँ पे इसमें टाइप करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे ज़रूर देना है। और इन चीज़ों को देने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम लिख देना है और यहाँ पे आपको कितने साल के लिए लाइसेंस अप्लाई करना है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो हम लोग यहाँ पे एक साल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे एक सेलेक्ट किया था। और इसके बाद अब आपको यहाँ पे अपने बिजनेस के कैटेगरी के हिसाब से आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है ऑप्शंस को। तो जनरल का हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया था, तो जनरल में यहाँ पे बहुत सारा manufacturing का मतलब यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, तो आपको यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आपको सेलेक्ट कर लेना है। और manufacturing में आप यहाँ पे जब भी कोई कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं तो उसका यहाँ पे आपको सब कैटेगरी भी मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे सब कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे आटे का बिजनेस करते हैं तो आटे में बहुत सारा हो जाता है, जैसे कि आप बहुत टाइप का आटा हो गया, जैसे कि बेसन को भी ले सकते हैं, वो भी एक इसी में आ जाता है, इसी कैटेगरी के आसपास है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से आप इसमें अच्छे से देख करके सेलेक्ट कर लेना। और इसके बाद जब आप यहाँ पे अच्छे से सब कुछ सेलेक्ट कर ले कैटेगरी वगैरह, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का। तो आपको यहाँ पे सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एक पासवर्ड वगैरह जनरेट करना होगा, आपको एक पासवर्ड रखना होगा और यहाँ पे आपका यूज रेफरेंस नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाता है और उस रेफरेंस नंबर को आप यूज करके, पासवर्ड को यूज करके आप यहाँ पे इसमें लॉगिन करके बार बार देख सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ है या फिर आपका एप्लीकेशन अप्रूव हुआ है, आपको लाइसेंस यहाँ पे मिला है कि नहीं मिला है। तो हम पहले यहाँ पे क्या करते हैं कि अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लेते हैं, जो भी हमारे यहाँ पे आटे से रिलेटेड कैटेगरी है, और इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इसको सेव एंड ऐड वाला ऑप्शन पर ज़रूर क्लिक करना है ताकि आपका यह कैटेगरी ऐड हो जाए। और उसके बाद आपके लाइसेंस पे यह कैटेगरी लिखा हुआ आएगा, इससे पता चलेगा कि आप यहाँ पे कौन सा बिजनेस कर रहे हैं और आपने किस चीज़ के लिए यहाँ पे फूड लाइसेंस लिया था। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं सब कुछ अच्छे से और इसके बाद आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ से हम manufacturing सेलेक्ट कर लेंगे, हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरर हैं तो आपको यही सेलेक्ट करना है, चाहे आपका छोटा सा manufacturing यूनिट हो, आपने छोटा सा स्टार्ट किया हो या बड़ा सा, आपको यहाँ पे manufacturing ही सेलेक्ट करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड ऐड पे क्लिक कर देना है। और इतना करने के बाद आपका यहाँ पे कैटेगरी ऐड हो गया। और अब इसके बाद आपको यहाँ पे अपना सोर्स, वाटर का सोर्स आपका प्राइवेट है तो आपको यहाँ प्राइवेट सेलेक्ट करना है। और इस तरीके से आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको देना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देंगे तो आप फिर से बाद में इसको आराम से लॉगिन कर पाएंगे, आपको दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको सेल्फ ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे सेल्फ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद जब आपका यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट होता है तो आपको यहाँ पे नीचे में यूज़र आईडी दिख जाएगा, लॉगिन आईडी, और इसके नीचे आपको यहाँ पे एक पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पे पासवर्ड जनरेट कर लेना है और पासवर्ड आपका यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है, तो आपको यहाँ पे इसको याद रखना है। और इसके बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको जो कैप्चा कोड यहाँ पे दिया हुआ है इसको आपको यहाँ पे फिल कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है और इस तरीके से आपको यहाँ पे साइन अप हो जाएगा। सक्सेसफुली आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। और इसके बाद आपको दूसरे स्टेप में क्या करना है कि आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, आपके ईमेल पे और मोबाइल पे एक ओटीपी गया होगा, तो आपको यहाँ पे वो ओटीपी इंटर करना होगा और ओटीपी डालने के बाद आपका यहाँ पे सक्सेसफुली साइन अप हो जाएगा। और अकाउंट बनने के बाद आपको यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करना होगा और उसके बाद आपको पेमेंट करना होगा। तो पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं कि हमने ओटीपी को इंटर कर लिया है यहाँ पे और ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट करते हैं और हमारा यहाँ पे अकाउंट सक्सेसफुली जनरेट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे नॉर्मल मैसेज में और ईमेल पे आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर चला जाएगा और आपको वहाँ पे दिख जाएगा कि आपका अकाउंट यहाँ पे बन गया हुआ है। तो हमने यहाँ पे इसको सबमिट कर दिया है और इसके बाद अब आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे सबसे पहले में आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है पासपोर्ट साइज और इसके बाद आपको यहाँ पे एक आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो आप यहाँ पे Aadhaar card, PAN card, voter ID card, licence आप कुछ भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे एक रेंट एग्रीमेंट या बिजली का बिल आपको यहाँ पे अपलोड करना है और फिर आप यहाँ पे कोई भी पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारा पेमेंट ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग देख लेना और उसके बाद आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं कोई भी पेमेंट मेथड को यूज़ करके। तो हम पहले यहाँ पे अच्छे से अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड कर देते हैं और इसके बाद पेमेंट को कंप्लीट करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हैं और यहाँ पे आजकल बहुत ज़्यादा food licence रिजेक्ट हो रहा है। आप यहाँ पे कितना भी अच्छे से फॉर्म को फिलअप क्यों ना करें, आपका यहाँ पे food licence रिजेक्ट हो जाता है। तो अगर आपका भी यहाँ पे अगर बेसिक रजिस्ट्रेशन अगर आप यहाँ पे करते हैं या food licence अप्लाई करते हैं और आपका यहाँ पे रिजेक्ट हो जा रहा है तो आप यहाँ पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपका लाइसेंस यहाँ पे सक्सेसफुली बन करके आ जाएगा। और अगर आप यहाँ पे घर से ही क्लाउड किचन स्टार्ट करना चाहते हैं उसके लिए भी आप यहाँ पे लाइसेंस हमसे ले सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से घर से ही स्विगी और जोमेटो से ऑनबोर्डिंग करके आप यहाँ पे ऑनलाइन फूड को सेल करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं।
तो आप यहाँ पे नंबर दिया हुआ है डिस्प्ले पे, आप डायरेक्ट इस पर कॉल कर सकते हैं और इसके बाद आपसे बात हम करके आपको सब कुछ अच्छे से बता देंगे। तो यहाँ पे हमने सब कुछ अपलोड कर दिया है और उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से एक बार ओटीपी आएगा तो आपको यहाँ पे सिंपली ओटीपी को क्या करना है कि डालना है और उसके बाद आपका यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा और आप यहाँ से कोई सा भी पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। तो हम यहाँ पे सिंपली यूपीआई से पेमेंट करेंगे और यहाँ पे हम सिंपली क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट कर देंगे और इसके बाद हमारा यहाँ पे इनवॉइस जनरेट होकर के आ जाएगा और इसके बाद पाँच से सात दिन के अंदर में यहाँ पे हमारा लाइसेंस आ जाएगा। तो हमने अभी तक यहाँ पे जितने भी लाइसेंस अप्लाई किया वो सबके सब यहाँ पे दस दिन के अंदर में ही आ जाता है और बहुत से लाइसेंस हमने ऐसा भी अप्लाई किया है जो यहाँ पे एक दिन के अंदर में आया है, आज अप्लाई किया हमने और कल हमारा लाइसेंस यहाँ पे आ गया। तो ऐसे भी हुआ है, बहुत ही जल्द लाइसेंस आ गया था, एक दिन में दो दो लाइसेंस आया था। तो इस तरीके से आपका लाइसेंस यहाँ पे दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन या मैक्सिमम एक सप्ताह और उससे ज़्यादा मैक्सिमम अगर हुआ तो दस दिन में आ जाएगा। तो हर एक स्टेट का अलग अलग टाइमिंग होता है, बहुत मतलब किसी स्टेट में जैसे कि हमने दिल्ली किया था तो बहुत जल्दी आ गया था, फिर हमने हैदराबाद का किया था तो भी यहाँ पे बहुत ही जल्द आ गया, फिर कोलकाता का बहुत ही जल्द आ गया था। बिहार में मैक्सिमम यहाँ पे सात दिन से लेकर के दस दिन तक लग जाता है लाइसेंस आने में, लेकिन अदर स्टेट में यहाँ पे काफ़ी जल्दी आ जाता है। तो आप यहाँ पे अगर कहीं दिल्ली वगैरह से है या फिर आप कोलकाता से हैं और हैदराबाद के साइड से, तो आपका भी लाइसेंस यहाँ पे बहुत ही जल्द आ जाएगा। या आप किसी भी स्टेट से हो आपका लाइसेंस बहुत ही जल्द आ जाता है। मैक्सिमम आपको दस दिन का इंतज़ार करना है, सप्ताह और दस दिन के बीच में आपका लाइसेंस आ जाएगा। और इसके बाद आप यहाँ पे जोमेटो और स्विगी से रेस्टोरेंट को ऐड करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो नंबर डिस्प्ले पे दिख रहा है, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं।